अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे और पढ़ाई भी करते होंगे साथ साथ। बच्चों, आज का हमारा जो मजमून है वो है उर्दू और हमारा जो आज का उन्वान है वो है Chaar harfi Alfaaz की मज़ीद मश्क, यानी आवाज़ की पहचान, आवाज़ की पहचान। सो चलिए बच्चों, अब आप अपनी उर्दू बुक खोलेंगे सफ़ा नंबर 21 पे। So take out your book and go to the page number 21। तो आज हमें करनी है मश्क किसकी? Chaar harfi Alfaaz की। Chaar harfi Alfaaz की। Chaar harfi Alfaaz उन अल्फाज को कहा जाता है जो जिनमें चार हरूफ मिले होते हैं। जैसे कि यहाँ पे है नून वाव कीफ रे, हो गए ना चार हरूफ, नून वाव कीफ रे यानी नौकर। देखो सबसे पहले आपको क्या करना है, आवाज़ पहचान लेनी है, फिर उन आवाज़ों को जोड़कर लफ्ज़ का नाम, पिक्चर का नाम बोलना है, यानी लफ्ज़ बोलना है। जैसे कि नून वा नो, नून वा नो। देखो बच्चों, वाव, जो वाव है ना, ये है ना वाव, वाव ओ की आवाज़ देता है, यानी जो इंग्लिश लेटर ओ है ये उसकी आवाज़ देता है। नुनवा नो, नुनवा नो, कीफरे कर, नो कर। अब इन दो आवाज़ें आई, नो कर। अब इन दो आवाज़ों को जोड़ दीजिए और नाम बोलिए, क्या आएगा? नौकर। नून वाव कीफरे नौकर, यानी अब लिखना है ऐसे, नून वाव कीफरे कर, नो कर। इसी तरह अब देखो कीफ अलिफ का, देखो ये किसकी छोटी शक्ल है? कीफ की। ये कीफ गोल वाली शक्ल कब आती है? जब इसके साथ में अलिफ मिलाना होता है या लाम। यहाँ अलिफ मिल मिला के है कीफ के साथ, इसलिए ये गोल वाली शक्ल, आधी शक्ल आएगी। किफ अलिफ का, मैंने इसका एक अलग वीडियो बनाया था, उम्मीद है आपने वो देखा होगा। उसमें मैंने अलिफ वाले अल्फाज पढ़ाए। मैंने आपको बोला है कि जब किसी लफ्ज़ की शुरुआत में अलिफ आएगा तो उसकी आवाज़ अ, सिंपल अ निकलती है, लेकिन जब लफ्ज़ के बीच में अलिफ आएगा या लफ्ज़ की आखिर में अलिफ आएगा तो उसकी आवाज़ निकलती है आ, यानी खींच लेनी है आ की आवाज़। आ तो किफ अलिफ का, लाम अलिफ ला। अब अब आ गई दो आवाज़ें, का, ला। अब इन दो आवाज़ों को मिला देना है। का, ला, किफ अलिफ का, लाम अलिफ ला, काला। काला माने सियाह, काला। अब देखो, गौफ अलिफ गा, गौफ अलिफ गा, ये भी है कीफ कीफ जैसी शक्ल। इसी तरह जो सूरत कीफ की है वैसी सूरत गौफ की है। ये वाली गोल वाली शक्ल अलिफ और लाम के साथ ही लगता है। गौफ अलिफ गा जिमरे जर। अब इन दो आवाज़ों को मिलाओ, कौन कौन सी आवाज़ आई? गा जर, गा जर। गाफ अलिफ गा जिमरे जब। अब अब इस डिब्बे में लिख देना है गाजर। एन वा ओ, मैंने बोला ना वाव की आवाज़ निकलती है ओ की। एन वा ओ, एन वा ओ, रेते रत, औरत। दो आवाज़ आई, ओ और रत, बन गए औरत। एन वा ओ, रेते रत, औरत। अब देखो, चिमरे चर, चिमरे चर, खा अलिफ खा, मैंने बोला अलिफ जब मिलता है बीच में या लास्ट पर तो आ की आवाज़ आती है। चर खा, अब इन दो आवाज़ों को मिला लेना है और नाम बोलना है। चर खा, चिमरे चर, खा अलिफ खा, चर खा। चले अब फिर से हम शुरू करते हैं। देखो बच्चों, नून वाव नो कीफरे कर, नौकर, नौकर, नौकर माने खादिम यानी सर्वेंट जो घर का काम करता हो। किफ अलिफ का, लाम अलिफ ला, काला, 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 काला माने सियाह यानी ब्लैक कलर है ना। इधर देखो, गाफ अलिफ गा, जिमरे जर, गाजर। गाजर एक सब्जी है, खाती हो ना गाजर, ये देखो। एन वा और रेते रत, औरत, औरत, औरत बोलते हैं। औरत किसको बोलते हैं? वुमन को। किसको बोलते हैं? वुमन को। चिमरे खा अलिफ खा चर खा, चिमरे चर खा अलिफ खा चरखा। चरखा किसको बोलते हैं? इसको, यानी स्पिनिंग व्हील है ना। इसकी हेल्प से हम क्या करते हैं, ये हम हाथ से चलाते हैं, ये घर में होता है, हाथ से चलाते हैं या पैर से भी चलता है। इस ये इसका काम क्या है, इससे हम रुई से धागा बनाते हैं। तो ये है चरखा।
चिमरे चर खा अलिफ खा चर खा। फिर से पढ़ेंगे। नुनवा नो किफरे कर नौकर। किफलिफ का लम लिफ ला काला। गफलिफ गा जिमरे जर गाजर। एनवा ओ रेते रत औरत। चिमरे चर खा अलिफ खा चरखा। फिर से पढ़ेंगे। नुनवा नो किफरे कर नौकर, ये है नौकर, देखो खिदमत करता है ना नौकर। का किफिलिफ का लम लिफ ला काला, ये जो यहाँ पे बना के हैं डॉट सर्कल, ये किस कलर का है? ब्लैक कलर के। तो ब्लैक कलर को उर्दू में हम बोलते हैं काला या स्याह। गफलिफ गा जिमरे जर गाजर यानी कैरेट। एनमा ओ रेते रत औरत है ना औरत। चिमरे चर खा खा चर खा, इसको बोलते हैं चरखा। अब आया समझ? ऐसे ही अब आपको क्या करना है, मेरी तरह ही इनको पढ़ाई की मशक करना और लिखने की भी मशक करना, अपनी बुक कंप्लीट कर देना ट्वेंटी सफ़ा नंबर इक्कीस तक। आई बात समझ में? ये था आज का हमारा उन्वान। उम्मीद है आप सबों ने सीख लिया होगा। अब आप अपना ख्याल रखिएगा और पढ़ाई भी साथ साथ करिएगा, ओके? चलिए, अल्लाह हाफिज़।